बीज निगम द्वारा ब्लैक लिस्टेड कंपनी को नियम विरुद्ध भुगतान करने के मामले की जाँच विधानसभा की समिति करेगी। ये घोषणा आज कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने विधानसभा में की। बजट सत्र के दौरान प्रश्नकाल में नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक ने इस मामले में सवाल पूछा कि दो करोड़ इकसठ लाख रुपए का भुगतान बीज निगम ने ब्लैक लिस्टेड हो चुकी कंपनी को कर दिया है। कृपया इस मामले में दोषी अधिकारियों पर क्या कार्रवाई की जाएगी उसे बताएँ। उन्होंने कृषि मंत्री से इस मामले की जाँच सदन की कमेटी से करने की मांग की। इस पर श्री चौबे ने अपने जवाब में कहा कि मामले में कोई राजनीतिक संरक्षण नहीं दिया जा रहा है और उन्होंने कमेटी गठित करने के करके जाँच करने की घोषणा कर दी। विधानसभा में शून्यकाल के दौरान नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक ने मीसा बंदियों को हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद सम्मान निधि नहीं देने का मामला उठाया। बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए श्री कौशिक ने कहा कि सरकार हाईकोर्ट के आदेश की अवहेलना कर रही है।
इस नाम से पूर्ववर्ती सरकार के द्वारा जो लोग मिसा में बंद रहे, एक सम्मान निधि की घोषणा की गई थी और सम्मान निधि उनको मिलता रहा। लेकिन जब कांग्रेस की सरकार आई तो नियत उनकी बदल गई और उस सम्मान निधि को देना बंद कर दिया।
मीसाबंदियों को सम्मान निधि नहीं देने के मामले में विपक्षी सदस्यों ने सदन में नारेबाजी की और शोर शराबा बढ़ने पर अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने सदन की कार्रवाई पाँच मिनट के लिए स्थगित कर दी।